नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपका दोस्त sohan Sharma और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा मसाला आलू recipe. swadisht chatpati masaledar आलू की ये सब्जी अगर आप एक बार खा लोगे ना तो बार बार बनाओगे। दो रोटी की भूख है वहां चार रोटी खाओगे, इतनी टेस्टी सब्जी बनती है ये। और ढाबा रेस्टोरेंट सब भूल जाओगे। वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखना और पहली बार चैनल देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन का बटन, ताकि हमारी हर नई recipe आपको सबसे पहले मिले। चलिए शुरू करते हैं। ये चार कच्चे आलू लिए मैंने, मीडियम साइज के, करीब करीब 400 ग्राम आलू है और एक बोल के अंदर मैंने पानी डाल लिया है। आलू को इस तरीके से पीलर की मदद से छील लेना है। आलू को अच्छी तरीके से पहले वॉश कर लेना है और छीलने के बाद भी वॉश कर लेना है। उसके बाद पानी में डालना है इसको और बड़े-बड़े पीसेस में काट लेना है। आलू के बड़े टुकड़े करने हैं इतने, जैसे हलवाई करते हैं ना बड़े-बड़े पीस, ऐसे बड़े-बड़े पीस करने हैं आलू के। इस तरीके से सारे आलू छील के आपको और अच्छे से वॉश कर लेना और बड़े-बड़े पीस काट के आलू के रख लेने इस तरीके से। ठीक है, आलू का काम हो गया। अब मैंने गैस जलाया तेज आंच पे, उसमें मैंने कढ़ाई चढ़ाई। कढ़ाई के अंदर मैंने दो कप पानी डाला है, दो कप करीब पानी डाल दिया है और आधा चम्मच इसके अंदर नमक डाल देता हूं और वन फोर्थ छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल के अब इसके अंदर हम आलू डाल देते हैं। हमारे पास जो आलू थे, आपके पास ऑप्शन भी है, आप चाहे तो फ्राई कर सकते हैं, लेकिन इस, इसको जो नमक हल्दी में पकाते हैं ना, बहुत तगड़ा मजा आता है। तो आलू को तब तक उबालना है जब तक इसके अंदर ये अच्छी तरीके से पक नहीं जाए। चेक कर लेते हैं, बीच बीच में चेक कर लेना है आपको। फिर से ढक्कन लगा देते हैं और देखिए फाइनली आलू अच्छी तरीके से पक चुके। देखिए कांटा, कांटे की मदद से चेक कर रहा हूं मैं, तो एकदम आराम से कांटा अंदर जा रहा है, तो समझ लीजिए आलू अच्छे से पक गए, नहीं तो फोड़ के भी देख सकते हैं आप। तो आलू को इस तरीके से निकाल लेना और ये पानी जो है ये हटा देना है आपको। आलू बिल्कुल बॉइल है। चलिए गैस जलाया है मीडियम आंच, उसमें मैंने एक फ्राई पैन चढ़ाया। फ्राई पैन के अंदर मैं एक छोटी चम्मच तेल डाल रहा हूं, छोटी चम्मच। उसके बाद एक चम्मच चने की दाल, बड़ी चम्मच, एक बड़ी चम्मच चने की दाल, थोड़ा सा चलाना है इसको। उसी के साथ दो तीन बड़ी चम्मच मूंगफली के दाने आपको इसके अंदर डाल देना है। अब इनको क्या करना है, सेकना है आपको इस तरीके से। जब ये आधा सिकने पे आ जाए, आधा सिक जाए, जब सुनहरा सुनहरा थोड़ा थोड़ा ब्राउन हो जाए इस तरीके का, तब आपको इसके अंदर एक चम्मच सफेद तिल डाल देना है। अब तिल को भी करीब करीब दो तीन मिनट आपको इस तरीके से मीडियम धीमी आंच पे इसके साथ सेक लेना है। और मूंगफली और ये चने की दाल जब ब्राउन ब्राउन सी हो जाए तब आपको ये तिल डालना है, ध्यान रखिएगा। थोड़ी देर तिल को चलाना है, एक डेढ़ मिनट करीब, तिल भी पक जाएंगे। उसके बाद आपको बीस से पच्चीस कड़ी पत्ता डाल देना, इसको मीठा नीम भी बोलते हैं और ये सब्जी मतलब तड़के वगैरह में काम आते हैं। तो ये आपके पास अगर है तो डाल दीजिए, नहीं तो ऑप्शनल है। और इसको भी एक दो मिनट पका लीजिए ताकि ये भी सूख जाए अच्छे से। जब ड्राई हो जाए पत्ते तब आपको ये उतार लेना है गैस से। और इसको नीचे उतार के एक बर्तन के अंदर डाल दीजिए और इसे ठंडा होने दीजिए। उसके बाद हम इसे पीसेंगे। ये एक मसाला है सब्जी का, बहुत ही शानदार सब्जी बनती है ये। गैस जला तेज आंच में फिर से मैंने फिर से मैंने फ्राई पैन चढ़ाया है। अब तड़के के लिए मैं तेल डाल रहा हूँ चार बड़े चम्मच तेल। इसमें तेल अच्छा ही डलता है, चार से पांच चम्मच। जैसे तेल गर्म हो गया, आधा चम्मच जीरा डाल दिया और ये कूटा हुआ लहसुन एक बड़ी चम्मच, बीस पच्चीस पंद्रह बीस कली को कूट लिया था छील के आ, और ये एक बड़े चम्मच बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, एक बड़े चम्मच बारीक कटी हुई अदरक और ये एक प्याज मीडियम साइज का बिल्कुल बारीक काट के मैंने डाल दिया है। अब इनको क्या करना है, आपको सुनहरा ब्राउन होने तक सेकना है। हाई मीडियम हाई मीडियम आंच रखिए गैस को और इस तरीके से चलाते रहिए। ये दो लौंग और एक बड़ी इलायची डाल रहा हूँ मैं, पहले तड़के में डालना भूल गया तो अब डाल रहा हूँ। आप पहले तड़के में डाल दीजिए जब जीरा डालते हैं उस टाइम, तो मैं भूल गया था, सॉरी, तो अब डाल रहा हूँ ताकि इनका वो फ्लेवर आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए इसको अच्छी तरीके से चलाते हुए आपको सुनहरा ब्राउन होने तक पकाना है। देखिए इस तरीके का, इस तरीके से जब सुनहरा सुनहरा ब्राउन होने हो जाए तब आपको क्या करना है, इसके अंदर दो मीडियम साइज के बारीक कटे हुए टमाटर आपको इसके अंदर डाल देने हैं। ये हम मसाला बना रहे हैं आलू की सब्जी के लिए, आलू मसाला सब्जी है तो जाहिर सी बात है मसाला भी एकदम जबरदस्त बनेगा। तो ये थोड़ी देर चलाया मैंने तीस चालीस सेकंड, उसके बाद आधा चम्मच मैंने नमक डाला, अब स्वाद अनुसार डालिएगा। आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल रहा हूँ, चटपटी बनती है सब्जी तो एक चम्मच धनिया पाउडर मैं इसके अंदर डाल रहा हूँ और वन फोर्थ छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर मैंने इसके अंदर डाला है, वन फोर्थ छोटी चम्मच हल्दी पाउडर मैंने इसके अंदर डाल दिया है और ये आधा चम्मच मैं इसके अंदर छोला मसाला डाल रहा हूँ, या आप पनीर मसाला भी डाल सकते हैं, kitchen king वगैरह जो होते हैं वो भी डाल सकते हैं, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, पता नहीं चलता लेकिन टेस्ट बहुत अच्छा आता है इसके अंदर। इस तरीके से टमाटर को आपको दो तीन मिनट इस तरीके से मेल्ट होने तक पकाना है, चलाते हुए बीच बीच में चलाते रहिए और बाकी काम करते रहिए, बीच बीच में चलाते रहिए ताकि लग ना जाए और इसको अच्छे से मेल्ट होने दीजिए। टमाटर देखिए इस तरीके से पक गए, अच्छे से मेल्ट हो रहे हैं। तब आपको क्या करना है, इसके अंदर आधा कप पानी डाल देना है। आधा कप पानी डालने के बाद इसको आपको क्या करना है, मीडियम आंच पे ढक्कन लगा के तीन मिनट करीब पकाना है। और इधर ये ठंडा हो चुका है मसाला, मूंगफली, तिल और जो चने की दाल थी कड़ी पत्ता वाला, तो इसको हम बारीक पीस लेते हैं, मिक्सी में बारीक पीस लेना है इस मसाले को। चलिए मिक्सी में मैंने इसको बारीक पीस लिया, देखिए इस तरीके का पीसना है इसको। ये जब हम सब्जी के अंदर डालेंगे ना तो सब्जी का स्वाद कुछ अलग ही आएगा। देखिए इधर तीन मिनट हो गए करीब, मसाला अच्छे से पक चुका है, एकदम ड्राई नहीं हुआ है। अब हमारे पास जो आलू जो बॉईल करके रखे थे हमने वो डाल दिए, और ये जो हमारे पास जो मसाला था, जो हमने मूंगफली तिल वगैरह का जो बनाया था, वो मसाला मैंने पूरा इसके अंदर डाल दिया है। अब इसको अच्छे से मिलाना है आपको।
यहाँ पे इस मसाले को हम अच्छे से मिला देते हैं। और एक बात और बताना चाहता हूँ, अगर आप लिपटवा खाना चाहते हैं तो यहाँ पे इस टाइम इसके अंदर थोड़ा पानी ऐड कर लीजिए, और बिल्कुल ड्राई खाना चाहते हैं तो यहाँ पानी ऐड मत कीजिए। दोनों ऑप्शन है आपके पास, ये दोनों तरीके से ही सब्जी अच्छी लगती है। ग्रेवी थोड़ी पतली हो तो, और हरा धनिया मैंने अच्छे से बारीक काट के डाल दिया है। ग्रेवी थोड़ी मतलब ऐसे गाढ़ी गाढ़ी हो तो भी अच्छा लगेगा, और बिल्कुल एकदम आलू के एकदम चिपकी हुई हो, ड्राई ड्राई सी हो तो भी अच्छा लगेगा। तो मैंने ये ड्राई ड्राई सी ग्रेवी रखी है, मतलब ऐसे इस तरीके के आलू रखे हैं ये, तो बहुत ही स्वादिष्ट आलू बनते हैं ये। हरा धनिया मैंने डाल दिया है, दो तीन मिनट इस तरीके से चलाते हुए फ्राई पैन के अंदर पका लेंगे। देखिए कितनी शानदार सब्जी लग रही है। और आप जब टेबल पर परोसे तो बारीक गोल गोल कटी हुई हरी मिर्ची इस तरीके के ऊपर डाल के, हरा धनिया डाल के टेबल पे ले जाइए। आप पूड़ी, पराठा, चपाती, चावल, इन सब चीजों के साथ खाइए, बहुत ही शानदार लगते हैं। और पूड़ी के साथ तो और भी गजब लगेंगे, चावल के साथ तो उससे भी ज्यादा लाजवाब लगेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ आपकी वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, और पहली बार चैनल देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। और बनाइए, खाइए, सब्जी बिल्कुल तैयार है। सब्जी को नीचे गैस से हम नीचे उतार लेते हैं। देखिए कितनी शानदार लग रही है, देख के मुंह में पानी आ रहा है। दो रोटी की चार, दो रोटी की जगह चार रोटी खाएंगे और चार वाले छह रोटी खाएंगे। तो बनाते रहिए, खाते रहिए, बताते रहिए। मिलता हूं फिर मैं नई recipe के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।